तो आज मैं आप सभी के साथ नवरात्रि स्पेशल माता के भोग के लिए बिना लहसुन प्याज के काले चने की छोले की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना बहुत आसान है और इसे हम मात्र 10 से 15 मिनट में बना करके तैयार कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे काला चना लिया था लगभग एक कप के करीब और इसे मैंने रात भर के लिए पानी में भिगो करके रख दिया था। तो यहाँ पे मैंने बड़ा वाला काला चना लिया है, आप इसकी जगह पे छोटे वाले काले चने का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो हेलो फ्रेंड, kitchenkaswad में आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने एक कुकर लिया है और उसमें हम सबसे पहले डालेंगे एक गिलास पानी। आप किसी कप से भी पानी को मेज़र कर सकते हैं। और उसके बाद ये भिगा हुआ हमने चना डाल दिया है। स्वाद के अनुसार हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि जो नमक जो है ना वो चने के अंदर भी अच्छे से इसका फ्लेवर आ जाए, इसलिए हम चने में थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इसको हम गैस पर रखेंगे और चार सीटी आने तक हम इसको पका लेंगे। तो ये देखिए कुकर में सीटी आना स्टार्ट हो गया है। अब चार सीटी हो गया है। अब हम इसको बंद कर देते हैं और इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो जब तक चना हमारा ठंडा हो रहा है तब तक हमने यहाँ पे एक गैस पे कढ़ाई रखा है और उसमें हम डालेंगे देसी घी। घी को अच्छे से हम मेल्ट होने देते हैं और देखिए घी हमारा मेल्ट हो गया है। अब हम सबसे पहले इसमें डाल देते हैं हींग। तो लगभग एक चुटकी हमने इसमें हींग का इस्तेमाल किया है। आधा चम्मच हम इसमें जीरा डाल देते हैं। एक चम्मच भर के डालेंगे धनिया पाउडर और यहाँ पे आधा चम्मच डाला है हमने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा सा हम डालेंगे हल्दी पाउडर और उसके बाद इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक। नमक हमने पहले भी ऐड किया है तो उसी हिसाब से हमें नमक कम भी डालना है। आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाला और छोले में हमने जो है थोड़ा सा खट्टापन देना होता है तो इसलिए मैंने यहाँ पे आमचूर पाउडर डाला है। आप इसकी जगह पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो। मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। गैस के फ्लेम एकदम लो होनी चाहिए क्योंकि हम इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो जब तक हमारे मसाले पक रहे हैं तब तक हम अपने छोले चेक कर लेते हैं। कुकर की सीटी निकल गई है। अब हम छोलों को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए चने हमारे बहुत अच्छे तरीके से पक गए हैं। तो अब हम इन चनों का सारा पानी निकाल करके अलग कर लेते हैं। तो ये देखिए चनों में से हमने पानी को अलग कर लिया है और इधर हमारे मसाले भी भुन गए हैं। तो अब हम इन चनों को मसालों में डाल देंगे और अच्छे तरीके से इनको हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे भी हमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि चनों में जो है वो उबाल के कारण थोड़ा सा पानी पानी चना हो गया है। तो इसे हमें लगातार एक से दो मिनट तक ऐसे ही पकाना है ताकि ये चने जो है इसमें से सारे पानी इसके निकल जाए। तो देखिए चना हमारा अच्छे से भुन गया है। अब हम इसे ढक करके लगभग दो मिनट के लिए अच्छे तरीके से पका लेते हैं। तो लगभग दो मिनट का समय हो गया है और बीच में मैंने एक से दो बार इसे चला भी लिया था और चने हमारे बनकर के तैयार हो गए हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी जल्दी हमारे ये काले चने के छोले बन कर के तैयार हो गए हैं। तो एक बार आप सब भी मेरे कहने से इस तरीके से काले चने के छोले बना करके ज़रूर ट्राई करिएगा। और आप सभी को मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तब भी और ना अच्छी लगी हो तब भी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर अच्छी ना लगी हो तो आप इस डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कर ज़रूर दीजिएगा। इससे हमें पता चलता है कि आप सभी को हमारी रेसिपी कैसी लग रही है। तो लीजिए हमारे चने की छोले बन करके तैयार हो गए हैं। तो I hope friends आप सभी को मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।